दोस्तों स्वागत है हमारे चैनल raj tutorial hindi में। आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि जो हमारा induction motor होता है वो स्टार्टिंग में करंट ज़्यादा क्यों लेता है। अक्सर ये इंटरव्यू में पूछा जाता है कि आप बताइए कि why starting current of motor is high. तो दोस्तों इसका आंसर क्या होगा आपको आज मैं बहुत ही अच्छे से बताने वाला हूँ, जिससे बहुत ही अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक हमने क्या हुआ कि मोटर का इक्विवेलेंट, इक्विवेलेंट क्या हुआ कि डायग्राम बनाया हुआ। ये हमारा स्टेटर पार्ट है, ये हमारा रोटर है और ये हमारा यहाँ पे एक मैग्नेटिक कॉइल को दर्शाया गया है। तो दोस्तों इसका वर्किंग प्रिंसिपल जो मोटर का होता है वो कुछ इस तरह होता है कि जब हम स्टेटर बाइंडिंग में मोटर को, मोटर की स्टेटर बाइंडिंग में थ्री फेज एसी सप्लाई देते हैं, मतलब प्रोवाइड करते हैं, तब क्या होता है कि वहाँ पे आरएमएफ जनरेट होता है, मतलब रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है। और वो आरएमएफ क्या होता है दोस्तों, आरएमएफ वो क्या करता है कि उसकी, उसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के सिद्धांत के अनुसार उसमें क्या होता है कि ईएमएफ जनरेट होता है। और ये ईएमएफ के कारण क्या होता है कि हमारा जो रोटर है वो क्या होता है कि उसमें भी रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है और रोटर हमारा घूमने लगता है। तो ये तो जब घूमने लगता है तो हमारा स्टार्टिंग में क्या होता है कि ये करंट कुछ ज़्यादा ही लेता है। तो इसका क्या कारण है? तो दोस्तों induction motor का जो स्टार्टिंग करंट होता है दोस्तों, स्टार्टिंग करंट जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू किसके होता है, स्लिप के। अब ये स्लिप क्या होता है दोस्तों, स्लिप का जो फार्मूला होता है वो दोस्तों होता है N S minus N upon N, जहां पे एन एस क्या है, सिंक्रोनस स्पीड है। जो मोटर का आपने नेम प्लेट पे देखा होगा कि उसका 1500 आरपीएम है या 2000 आरपीएम का है, तो वो उसका एन एस क्या है, सिंक्रोनस स्पीड है, और एन है रोटेटिंग स्पीड, मतलब कि रोटर हमारा जो है उसका स्पीड है। तो स्लिप का फार्मूला क्या होता है, N S minus N upon N. तो दोस्तों यहाँ पे ये पूरी तरह स्लिप पे डिपेंड, जब हम स्टेटर में मोटर के थ्री फेज सप्लाई देते हैं तो ये क्या करता है, जब सप्लाई देते हैं तो उस समय क्या होता है कि वहाँ पे आरएमएफ जनरेट होता है, उस टाइम हमारा रोटर मूव नहीं कर रहा होता है, मतलब जो रोटर का स्पीड होता है दोस्तों वो जीरो रहता है। मान के चलिए जो हमारा मोटर की स्पीड है दोस्तों वो है 1500 आरपीएम है, और जब हम इसको सप्लाई देते हैं उस समय रोटर हमारा नहीं घूम रहा है, तो वहाँ पे उसका स्पीड क्या होगा कि बिल्कुल जीरो होगा, और ये हमारा क्या हो जाएगा कि ये नहीं होगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, हमारा स्पीड है ही नहीं, रोटर घूम ही नहीं रहा, तो जो हमारा स्लिप होगा दोस्तों स्लिप, सॉरी दोस्तों, ये होता है एनएस, यहाँ पर भी क्या होता है स्लिप एनएस होता है। तो 1500 और ये हो जाएगा जीरो, तो ये जीरो हो जाएगा, तो 1500 ये डिवाइड हो जाएगा वन, मतलब कि स्टार्टिंग में जो हमारा स्लिप होता है दोस्तों वो होता है वन। यहाँ पर देखिए दोस्तों, जब हमारा वन स्लिप होता है तब हमारा इम्पीडेंस यहाँ पर वन होगा, तो अब यहाँ पे इम्पीडेंस क्या होगा कि स्टार्टिंग इम्पीडेंस बहुत ही कम होगा। तो यहाँ पे इम्पीडेंस जैसे ही कम होगा तो मोटर हमारा क्या होता है कि जब हम इसको थ्री फेज सप्लाई देते हैं तो ये क्या करता है कि आरएमएफ जनरेट करता है, फिर ईएमएफ इंड्यूस होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के सिद्धांत पे। तो और जैसे रोटर हमारा घूमने की कोशिश करता है उस समय हमारा स्लिप अगर वन है तो स्टार्टिंग इम्पीडेंस क्या है कि बहुत ही कम है। तो वहां पे क्या होगा कि तुरंत ये क्या करता है कि करंट ज़्यादा लेता है, क्योंकि यहाँ पे इम्पीडेंस बहुत ही कम है और जो हमारा स्टार्टिंग करंट है वो स्लिप के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो यहाँ पर जैसे वन होगा तो स्टार्टिंग इम्पीडेंस हमारा क्या है कि कम हो जाएगा। तो जैसे कम होगा तो ये करंट ज़्यादा ड्रॉ करेगा और ये रोटर क्या होगा कि तुरंत हमारा स्पीड जितना आप 1500 आरपीएम का है तो ये 1500 आरपीएम पे जाने की कोशिश करेगा, तुरंत जाने की कोशिश करता है। तो इसलिए क्या होता है कि हमारा जो स्टार्टिंग में होता है वो मोटर करंट ज़्यादा ज़्यादा लेता है दोस्तों। अगर मान के चलिए कि वहीं पर अगर हमारा जैसे रोटर की स्पीड बढ़ती है, वहाँ पर मान के चलिए कि रोटर की स्पीड एक हज़ार आ गई, तो एक हज़ार आ जाएगी, तो वहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, वहाँ पर देखिए वहाँ पर ये हो जाएगा एनएस हमारा कितना हो जाएगा, एनएस है हमारा दोस्तों पंद्रह सौ, एनएस कितना है दोस्तों पंद्रह सौ और हजार स्पीड रोटे, रोटेशनल स्पीड हो गया और ये हो गया हमारा पंद्रह सौ। तो ये हमारा कितना आ गया दोस्तों पाँच सौ डिवाइडेड बाई पंद्रह सौ, मतलब कि ये वन थर्ड हो गया। कितना हो गया दोस्तों, वन थर्ड हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा जो रनिंग इम्पीडेंस होगा जो रोटर का जेड टू वो ज़्यादा हो जाएगा और जैसे हमारा स्पीड जितना जितना बढ़ जाएगा हमारा करंट क्या हो जाएगा कि दोस्तों वो कम होता जाएगा। तो दोस्तों यही रीजन होता है कि जो हमारा ये पूरी तरह क्या होता है कि स्लिप पे डिपेंड करता है। आप समझ गए होंगे दोस्तों जो हमारा ये स्लिप होता है इसी के हिसाब से कि N S minus N upon N S, तो ये स्लिप पे डिपेंड करता है और ये हमारा जो स्लिप होता है वो स्टार्टिंग करंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो जैसे अब एक बार और समझ लीजिए दोस्तों कि जैसे हम इसको सप्लाई देते हैं उस समय क्या होता है कि हमारा जो रोटर का स्पीड होता है जीरो होता है, तो उस समय स्लिप हमारा हाई होता है, मतलब कि हाई कितना होता है मैक्सिमम वन होता है, तो वन होता है और वन पे हमारा स्टार्टिंग इम्पीडेंस कम होता है, इसलिए हमारा मोटर जो है वो हाई करंट क्या करता है कि स्टार्टिंग में ड्रॉ करता है। वहीं पे अगर जैसे जैसे स्पीड बढ़ता जाता है तो रोटेटिंग स्पीड हम मान वन थाउजेंड हो गया तो ये वन थर्ड हो गया, तो हमारा जो रनिंग इम्पीडेंस है दोस्तों वहाँ पे ये यहाँ पे बढ़ जाएगा और स्टार्टिंग करंट हमारा धीरे धीरे जैसे स्पीड हमारी नॉर्मल होती जाएगी ये हमारा क्या होगा कि करंट नॉर्मल लेने लगता है। तो दोस्तों यही रीजन है कि जो हमारा स्टार्टिंग में मोटर क्या होता है कि हाई करंट लेता है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये चीज़ बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि जो हमारा इंडक्शन मोटर होता है वो स्टार्टिंग में हाई करंट क्यों लेता है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल raj tutorial hindi को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे इलेक्ट्रिकल से जुड़े हुए वीडियो लेके आता रहता हूं। और आपका कोई सवाल है या अपना कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में नीचे कमेंट जरूर करिए। धन्यवाद।